Gandhi हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं, ये जो नारा लगता रहा है, आज ज़मीन पर खून को ललकारते हुए Jamia पर उतरा। Jamia में जो छात्र शांतिपूर्ण ढंग से Protest कर रहे थे और यह Protest पूरे देश में जो चल रहा है Protest आज 30 तारीख को Gandhi को याद करते हुए, उनकी Shahadat को याद करते हुए, उसका एक हिस्सा था। और वहाँ देखिए क्या होता है, देश की राजधानी में कानून व्यवस्था का क्या आलम है कि एक लड़का आता है, पुलिस की मौजूदगी में बहुत देर तक गन को लहराता है, बंदूक को दिखाता है, बोलता है ये लो आज़ादी, मिल जाएगी तुम्हें आज़ादी, और गोली चला देता है। छात्र घायल होते हैं। सवाल सिर्फ छात्र के घायल होने का नहीं है, यहाँ सवाल बहुत बड़ा है जिसका जवाब निश्चित तौर पर देश के गृह मंत्री अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देना ही होगा। क्या इसी तरह का देश वह बनाना चाहते हैं जब उनके नेता खुलेआम बोलते हैं golimaaro सालों को, देश के गद्दारों को, तब एक शब्द नहीं निकलता दोनों नेताओं के मुंह से जिनके हाथ में सत्ता की कमान है। और फिर होता यही है कि उनके नेतृत्व में ये लोग कल शाहीन बाग में बंदूक लेकर पहुंचे और आज Jamia में दिन दहाड़े लोगों पर हत्या करने का प्रयास हो रहा है। यह किस तरह का लोकतंत्र है, किस तरह का चुनावी माहौल भाजपा बना रही है। जब देश की राजधानी में ये हाल है कानून व्यवस्था का, तब किस तरह से देश के गृह मंत्री तमाम जगह जाके भाषण देकर भाजपा के लिए वोट मार रहे हैं। ये बेहद शर्मनाक और चिंताजनक घटना है। जी हाँ, बिल्कुल सही आपने समझा। जिस तरह से गालियों की बात चल रही है, जिस तरह से गोली मारने की बात चल रही है, जिस तरह से शाहीन बाग को एक नए विलन के तौर पर देश के गृह मंत्री अमित शाह और उनकी पूरी टीम बनाने की कोशिश कर रही है, उससे एक बात तो कम से कम साफ है कि शाहीन बाग उनकी पेशानी पर बल ला रहा है। एक बात तो साफ है कि जिस तरह से golimaaro सालों को, देश के गद्दारों का, का नारा भाजपा भाजपा के जो मंत्री हैं वह एमपी, एमएलए और पूरी टीम लगा रही है। इलेक्शन कमीशन जिस तरह से उस पर कुछ कुछ बोलने को मजबूर हो रहा है, लेकिन नीचे तक जो नफरत फैलाने की कोशिश हो रही है, उससे एक बात साफ हो चुकी है कि ये चुनाव भाजपा दिल्ली में हिंदू मुसलमान और नफरत के नाम पर खेलने की पूरी तैयारी कर चुकी है। आने वाले दिन और भयानक हो सकते हैं, इसका संकेत लगातार मिल रहा है और इसकी कमान सीधे सीधे अमित शाह ने अपने हाथों में ले रखी है। हम पाते हैं कि अमित शाह सीधे वार करते हैं शाहीन बाग में। इतने लंबे समय से धरने पर बैठी, दिन रात एक किए हुए उन महिलाओं पर जो लोकतंत्र का हवाला दे रही हैं, जो देश के संविधान का हवाला दे रही हैं, जहाँ देश के झंडे फहराए जा रहे हैं, जहाँ जनगण मन गा रहा है, लेकिन यह बात गृह मंत्री को गवारा नहीं हो रही है। वे सीधे सीधे बोलते हैं कि ऐसे बटन दबाएँगे कि करंट शाहीन बाग में लगेगा, लेकिन लगता उल्टा है कि शाहीन बाग का जो करंट है वह भाजपा को परेशान कर रहा है। उसे समझ नहीं आ रहा कि वो शाहीन बाग जो पूरे देश में फैल रहा है, जिसे खुद उसके मंत्री कह रहे हैं कि शाहीन बाग एक जगह नहीं है, वह एक विचारधारा है। सही बात है, वह एक विचारधारा है और आप देखेंगे किस तरह से यह विचारधारा अलग-अलग जगह पर पहुँच रही है। हम पटना पहुँचे थे, हमने पटना में देखा कि किस तरह से शाहीन बाग पूरे पटना, पूरे बिहार, हर जगह फैला हुआ है। आखिर ये औरतें क्या कहना चाह रही हैं, क्या सुनना चाह रही हैं, क्या सुनाना चाह रही हैं, ये सत्ता क्यों नहीं समझ रही है? सारे लोग ये कह रहे हैं कि 8 फरवरी को जब दिल्ली में चुनाव हो जाएगा उसके बाद हो सकता है कि भाजपा की जो केंद्र सरकार है वह कुछ बड़ा कदम, कड़ा कदम इसके खिलाफ उठाएगी। अभी वो नहीं उठाना चाहती क्योंकि अमित शाह और उनकी टीम को लग रहा है कि इसके जरिए वो Hindu वोटों को पोलराइज करेंगे। अब यह कितना हो पा रहा है ये हम और आप खुद पूछेंगे। मेरे दोस्तों के जो व्हाट्सएप ग्रुप हैं, जिन कॉलेजेस में मैं पढ़ी, जहां स्कूलों में मैं पढ़ी, वहां पर भी जिस तरह के संदेश व्हाट्सएप पर आ रहे हैं, आपके पास भी आ रहे होंगे। आप उनको टटोल के देखिए, अलग ढंग की नफरत इन महिलाओं के खिलाफ उड़ेली जा रही है। मामला सिर्फ 500 रुपए या बिरयानी का नहीं है, अब मामला इससे ज्यादा आगे जा चुका है। वे बता रहे हैं कि किस तरह से ये एक धर्म के प्रेरित होकर काम कर रही हैं। इसीलिए दूसरी तरफ से यह कोशिश हमें दिखाई देती है कि वहां पे बड़े पैमाने पे दूसरे धर्मों, दूसरे समुदायों की जो महिलाएं हैं वे इसमें शामिल हो रही हैं, पुरुष इसमें शामिल हो रहे हैं। और दिल्ली चुनाव, दिल्ली चुनाव इसलिए बहुत अहम है क्योंकि झारखंड के बाद दिल्ली विधानसभा, जिसकी शुरुआत, चुनावी बिगुल की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रामलीला मैदान में जो रैली हुई वहां से हुई, आप पाएंगे कि भाजपा के पास इस समय दिल्ली में भी बेचने के लिए, वोट मांगने के लिए कोई और एजेंडा नहीं है। आरएसएस का ऑर्गेनाइजर देखिए आप, किस तरह से वह शाहीन बाग के खिलाफ नफरत पैदा कर रहा है। वह बता रहा है कि ये जो नफरत है ये हिंदुओं के ऊपर उमड़ने वाली है, हिंदुओं को आतंकित किया जा रहा है। मेरा बस एक सवाल है उन्हीं की भाषा में उनसे, 2014 से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सत्ता में संभाले हुए हैं। 2014 से लेकर 2020 तक क्या उनके हिसाब के जो Hindu हैं वो इतने असुरक्षित हो गए इतने सालों में कि उन्हें ये जो महिलाएँ बैठी हुई हैं इनसे आतंक लग रहा है? जो लोग संविधान उठाकर बैठे हुए हैं, जो प्रियम्बल पढ़ रहे हैं, जनगण मन गा रहे हैं, भारत का झंडा फहरा रहे हैं, इनसे मोदी राज में जो Hindu है वह आतंकित हो गया। आखिर क्या कर रहे थे मोदी जी आप इतने सालों में कि हिंदुओं की यह स्थिति हो गई कि वह इन महिलाओं से, जो कि अपना घर का काम करके रातों रात बैठी हुई हैं, देश भर में बैठी हुई हैं और जिनके पक्ष में पुरुष बैठे हुए हैं और पूरा का पूरा आंदोलन बहुत शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा है, उसमें आप इन लोगों को हिंदुओं के खिलाफ खड़ा क्यों कर रहे हैं? क्या Hindu इतने सालों में इतना कमजोर हो गया? ये आप ही की भाषा है हिंदू मुसलमान की, ये हमारी भाषा नहीं है। लेकिन चूँकि आप कोई और भाषा समझते नहीं, इसलिए हम आपसे आप ही की भाषा में पूछना चाहते हैं कि आपने इतना गड़बड़ अर्थव्यवस्था में क्या किया? क्या नौकरियाँ नहीं दी इसलिए Hindu खतरे में हो गया? बेरोजगारी इतनी बढ़ गई इसलिए Hindu खतरे में हो गया? जीडीपी रसातल में बैठ गई इसलिए Hindu खतरे में हो गया? आयात निर्यात चौपट हो गया इसलिए Hindu खतरे में हो गया? प्याज और बाकी सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं इसलिए Hindu रसातल में बैठ गया, इसलिए Hindu खतरे में हो गया? आखिर आपने ऐसा क्या किया इतने सालों में कि Hindu इस तरह से खतरे में आ गया और अब ठीक दिल्ली चुनाव से पहले आपको पाकिस्तान से युद्ध करने की याद आ रही है? ये सारे जो जुमले हैं आपके, क्या आपको लगता है कि बार-बार इसी तरह की जो नफरत की पॉलिटिक्स है वो वैसे ही चलेगी? एक बात और जो बहुत ज़रूरी है यहाँ आपके साथ साझा करना कि इस पूरे आंदोलन को, ये जो पूरा गुस्सा फैला हुआ है नागरिकता संशोधन कानून, NRC, NPR को लेकर, उसे ऐसा दिखाया जा रहा है कि सिर्फ मुस्लिम और सिर्फ मुस्लिम महिलाएँ ही कर रही हैं, उन्हीं के अंदर गुस्सा है। इसके अलावा जो बाकी भारतीय समाज है वह बहुत शांत है। यह बहुत बड़ा मिथ है। अगर आप उठा के देखें, चाहे वो लोग जो केरल में इतने लंबा एक चेन बना रहे थे, दिल्ली में जो लोग उतरे हुए हैं, कलकत्ता में जो लोग उतरे हुए हैं, हैदराबाद में जो लोग हैं, बिहार में हैं, लखनऊ में हैं, इलाहाबाद में, हर जगह एक भी जगह आपको ऐसी नहीं मिलेगी जहां जो हमारा पूरा भारत है, तमाम धर्मों के लोग हैं, वह इसमें शामिल नहीं है। यह बात ज़रूर हो सकती है कि वहां पर जो आबादी है, जिन आबादियों में अभी तक चल रहा है, वह मुस्लिम बहुल आबादी है और मुस्लिम बहुल आबादी में कोई आंदोलन होना गैर कानूनी आंदोलन होना नहीं है, जिसे समझाया जा रहा है कि मिनी पाकिस्तान है। मैं एक सवाल पूछना चाहती हूँ जो लोग ये कहते हैं कि हम मिनी पाकिस्तान हैं, अगर मिनी पाकिस्तान में भारत का संविधान जिंदाबाद है, अगर मिनी पाकिस्तान में भारत का झंडा जिंदाबाद है, अगर मिनी पाकिस्तान में जो हमारा देश की प्रस्तावना है, संविधान का प्रियम्बल है, वह पढ़ा जा रहा है, लोग चेहरों पर भारत का झंडा बना रहे हैं, अगर यह मिनी पाकिस्तान है आपके हिसाब से, तो फिर पाकिस्तान क्या है जनाब? भारत का झंडा पकड़े जो लोग हैं, जो भारतीय नागरिक हैं, उन्हें आप देशद्रोही कैसे कह सकते हैं? लेकिन फिलहाल एक बात तो साफ हो गई कि विकास तो बहुत पहले गायब हो गया था और उसके अलावा आपके पास अब कुछ है नहीं। यहाँ ये बात हमें हर जगह जाके पूछनी होगी कि जो लोग नफरत फैलाने वाले हैं, क्या वे अपने घरों में भी इसी तरह की नफरत चाहते हैं? क्या वे चाहते हैं कि उनके बच्चे भी दिल्ली की सड़कों में बंदूक लेकर उतरें और एक दूसरे को मारें? मुझे लगता है कि अधिकांश लोग, भारतीय नागरिक इस तरह की हिंसा के पक्ष में नहीं हैं। लेकिन इस तरह की हिंसा जब नौजवानों के दिमाग में जो नेता डाल रहे हैं, उनका बायकॉट होना, उनको पब्लिकली बोलना और अकाउंटेबल बनाना हमारी बतौर भारतीय नागरिक बुनियादी जिम्मेदारी है कि हम इस तरह की हिंसा, हिंसा भरे नारे और गोडसे के भक्तों को इस देश में नहीं चाहते हैं। गोडसे ने जब इतने साल पहले Gandhi को मारा था, उस समय भी पूरे देश ने एक स्वर में कहा था कि मारने वालों को इस जगह, इस देश में जगह नहीं मिलनी चाहिए। और आज जब देशभक्ति और देश को बांटने वाली राजनीति हो रही है, मुझे लगता है कि गोडसे के वारिसों को सबक सिखाना बेहद ज़रूरी है।